अस्सलामुअलैकुम। रिज़ल्ट कब आ रहा है? अगर आप ये चीज़ गूगल करेंगे तो आपको जो डेट मिलेगी वो मिलेगी 9 दिसंबर 2022। कहा जा रहा है कि 2022 9 दिसंबर को जो है वो रिज़ल्ट अनाउंस हो जाएगा क्लास नाइन का। क्या वाकई ही ये चीज़ सच है या नहीं? क्योंकि गूगल पे जो भी चीज़ें होती हैं अक्सर वो सच ही होती हैं ना, क्योंकि उस पर जो फेक चीज़ें नहीं आ रही होती हैं। तो क्या वाकई ही ये चीज़ सच है या नहीं, इसके ऊपर आज जो है मैं वीडियो में बात करूँगा और मॉडल पेपर, गैस पेपर मैं इंशाल्लाह जल्द ही आप लोगों के साथ शेयर करना शुरू कर दूंगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक और वीडियो का लिंक दिया है जिसमें मैंने रिजल्ट से रिलेटेड बताया है क्या इस बार रिजल्ट जो है वो अच्छा आएगा या किस तरह का आएगा। तो अगर अभी तक वो वीडियो आपने नहीं देखी है ज़रूर देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट वो वीडियो है रिजल्ट से रिलेटेड। तो अब आ जाते हैं रिजल्ट के ऊपर बात कर लेते हैं। तो देखें 9 दिसंबर 2022 को रिज़ल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा, इसके 50-50 चांसेस हैं, ठीक है। ये कंफर्म डेट नहीं है। मैं एक और बार जो है इसको आ, कह देता हूँ कि 9 दिसंबर 2022 की जो ये डेट है ये कंफर्म नहीं है बोर्ड की तरफ से। 50-50% इसके चांसेस हैं रिज़ल्ट आने के और 50% चांस है कि ना आए, ठीक है, 50-50 कह रहा हूँ। अच्छा, अब कौन सी डेट्स हैं जिसके ऊपर रिज़ल्ट आएगा? तो जो दिसंबर का आखिरी हफ्ता है उसमें ज़्यादातर चांस है कि रिज़ल्ट आ जाए। हाँ, अगर खुदा न खास्ता दिसंबर में नहीं आता तो फिर सबसे लेट रिज़ल्ट इस बार जनवरी में मिलेगा आपको। जनवरी के स्टार्ट में आपको आपका रिज़ल्ट जो है वो मिल जाएगा। अब रिज़ल्ट लेट आने की क्या वजह बन रही है ये भी पता होनी चाहिए। अगर हमें ये पता है कि रिज़ल्ट लेट आएगा तो इसकी क्या वजह है या क्या ऐसी जो है वो असबाब बन रहे हैं जिससे रिज़ल्ट देर से आ रहा है। एक तो देखें आपके पेपर भी इस बार लेट हुए, ठीक है। पेपर जैसे हर बार होते थे टाइम पर वैसे नहीं हुए, थोड़ा सा लेट पेपर हुए थे, ठीक है, कोरोना की वजह से और दूसरी चीज़ों की वजह से। और उसके बाद फिर आपके जो है वो पेपर भी पाँच नहीं थे, सात थे। जब आप जो है वो सात पेपर होंगे पाँच के मुकाबले में तो आपको तैयारी भी ज़्यादा करनी पड़ती है, फिर आपको जो है वो ज़्यादा ट्यूशन लेनी पड़ती है दो सब्जेक्ट की एक्स्ट्रा। तो इसी तरह से जब ये चेक होने जाएंगे तो उसमें भी टाइम तो ज़्यादा लगेगा ही। तो यही वजह है कि टाइम ज़्यादा क्यों लग रहा है, क्योंकि आपके पेपर सात थे और उसको चेक होने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है। फिर वो सात पेपर चेक होंगे, फिर वो चेक का जो है वो रिजल्ट आएगा, फिर वो जो डेटा आया है वो प्रोसेस्ड होगा, फिर एक इन्फॉर्मेशन उससे निकलेगी, फिर आपकी मार्कशीटें बनेंगी और फिर जो है वो आपका रिजल्ट कंप्यूटराइज होकर अनाउंस किया जाएगा। तो काफ़ी लंबा प्रोसीजर है जो कि चल रहा होता है बैकडोर। तो साथ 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 जो है वो मैं चीज़ें आपको बताता रहा था पहले भी कि रिज़ल्ट जो है वो आखिर में ही मिलेगा दिसंबर के। लेकिन आपको पता है एक फ़ेक जो है वो कोई ऐप थी या कोई साइट थी जिस पे रिज़ल्ट आ रहा था।
अब वो फेक क्या था कि आप कोई भी बच्चा अपना रोल नंबर डाल रहा था तो साथ के साथ पेपर के लिए लिखे हुए आ रहे थे, karachi board लिखा हुआ आ रहा था, उसका रोल नंबर दोबारा लिखा हुआ आ रहा था, किस साल में किया ये भी दोबारा लिखा हुआ आ रहा था, तो वो फेक था। मैंने बार बार बच्चों को उससे रिलेटेड बताया, बार बार वो चीज़ें बताई, तो कंफ्यूज हो रहे थे काफ़ी बच्चे। काफ़ी ने तो हमें भेजा भी कि सर हम सात के सात पेपरों में पास हो गए। तो मैंने पूछा परसेंटेज, तो बोले परसेंटेज नहीं पता, बस इतना बता रहे हैं कि सात के सात पेपर पास हो गए। तो ऐसा अभी कोई भी जो है वो रिज़ल्ट अनाउंस नहीं हुआ है। अब जो है वो मॉडर्न हो गई हैं चीज़ें। पहले जो रिज़ल्ट आता था उसमें ऐसे ही आता था कि सिर्फ बता दिया जाता था कितने पेपर पास हो गए और नंबर कुछ टाइम बाद पता चल रहे होते थे। लेकिन अब जो रिज़ल्ट आता है उसमें आपको आपकी परसेंटेज भी साथ ही साथ पता चल जाती है, ग्रेड भी पता चल जाता है। तो अभी रिज़ल्ट नहीं आया है, रिज़ल्ट आने में थोड़ा सा टाइम है, वेट कर लीजिए। जुम्मे को जो है वो 9 तारीख पड़ रही है, तो अगर रिज़ल्ट आ रहा होगा तो जुम्मे को आ जाएगा। अब जुम्मे को रिज़ल्ट होगा तो जुमेरात को पता चल जाएगा, जुमेरात के दिन आपको पता चल जाएगा कि अगले दिन रिज़ल्ट है। ऐसे ही अनाउंस होता है, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का भी ऐसे ही हुआ है, सेकेंड ईयर का ख़ास तौर पे, और फिर आपका अगला दिन रिज़ल्ट आ जाता है। तो यहाँ पर ऐसा तो कोई है नहीं चक्कर के एक हफ़्ता पहले बता दिया जाए या एक महीना पहले बता दिया जाए, बस डेट प्रिडिक्ट की जा रही होती है कि इस दिन आएगा या नहीं आएगा। तो अगर आप लोग इस चीज़ को कंफर्म करना चाहें जो मैंने शुरू में बताई कि गूगल पे ये चीज़ आ रही है कि रिज़ल्ट 9 दिसंबर को आ रहा है, तो आप लिखिएगा when ninth result, when ninth class result announce या डिक्लेयर, ऐसे करके लिख दीजिएगा, तो आपको वो एक न्यूज़ मिल जाएगी। बेसिकली हमारी वेब जो है ना उसके ऊपर ये रिज़ल्ट देखने के लिए ऑप्शन आ रहा होता है, तो ये वो लोग लगाते हैं, तो फिर वो गूगल उसको ऊपर करके दिखा देता है, ठीक है। क्योंकि हमारी वेब काफ़ी जो है वो बड़ा नाम है रिज़ल्ट में, आ, ये तमाम बोर्ड्स के रिज़ल्ट दिखा रही होती है। हमारी वेब एक वेबसाइट का नाम है, ठीक है। तो हमारी वेब पे आपको जो है वो, हमारी वेब से मेरी वेब नहीं, हमारी वेब से मुराद ये वेबसाइट का ही नाम है। अब आपको पता है आजकल नाम थोड़े से ऐसे ही रखे जाते हैं साइट्स के। तो हमारी वेब पे आपको Punjab board, Sindh board, Khyber Pakhtunkhwa board, Balochistan board और इसी तरह Sindh के जो फर्दर बोर्ड हैं उसके अंदर के रिज़ल्ट तमाम उस पर आ रहे होते हैं और तमाम जो है वो कैटेगरीज के डिसिप्लिन के रिज़ल्ट वहाँ मिल रहे होते हैं। तो वहाँ पर ये न्यूज़ है, इसीलिए ये गूगल पे आ रही है। तो आप लोग भी चाहें तो देख लीजिएगा। पहले भी एक न्यूज़ इसी तरह से 15 नवंबर की भी आ रही थी जिसमें कंफ्यूज हो गए थे काफ़ी, तो उसमें तो रिज़ल्ट नहीं आया और आ भी नहीं सकता था, 15 नवंबर तो बहुत ही पहले हो जाता है रिज़ल्ट का। तो इस बार रिज़ल्ट जो है वो दिसंबर के लास्ट हफ्ते में, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर मैं बता दूं जो वीडियो का लिंक दिया है उसको देख लेना, उसमें मैंने ये बताया कि इस बार रिज़ल्ट अच्छा आएगा या बुरा, और फैक्ट एंड फिगर्स भी दिए हैं। फैक्ट एंड फिगर्स यानी कुछ वीडियोस लगाई हैं मैंने उसके अंदर जिसमें जो है वो बताया जा रहा है कि और बोर्ड्स का रिज़ल्ट क्यों ख़राब आया और कैसे, और क्या वाकई ही इस साल इधर भी ख़राब आ सकता है। तो उसमें मैंने तमाम चीज़ें इन डिटेल बताई हैं, तो अगर आप एक बार वो वीडियो देख लोगे ना, अच्छा खासा उसमें आइडिया आपको आ जाएगा। बेशक पूरे साल की आपकी मेहनत है, ठीक है, पूरे साल की भी नहीं बल्कि जब से आप वन क्लास में हैं और फिर जब तक नाइन क्लास में हैं, ये इस पूरे टाइम की मेहनत है, दस बारह साल की मेहनत है ये आपकी, क्योंकि दस बारह साल आपने पढ़ा तो फिर आप नाइन में आए ना। अब आप बोलेंगे सर नाइन में आने के लिए तो सिर्फ नौ साल, तो वो K G K G one, K G two, Montessori, nursery, junior, senior का भी हिसाब है।
तो काफ़ी मेहनत के बाद आप लोग इधर आते हैं, नाइन में बोर्ड का पेपर देते हैं पहली बार, तो क्यूरियोसिटी ज़्यादा होती है as compare to other result. इस रिज़ल्ट की क्यूरियोसिटी सबसे ज़्यादा रहती है क्योंकि पहली बार बोर्ड का पेपर दिया होता है, पहली बार बोर्ड का रिज़ल्ट होता है, तो पहली बार एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रहती है चीज़ों को लेकर। तो इंशाल्लाह रिज़ल्ट अच्छा आएगा, उम्मीद तो यही है। बाकी जो फैक्ट एंड फिगर्स हैं वो उस वीडियो में देख लो, ठीक है, उस वीडियो से पता चल जाएगा। पंजाब का जो रिज़ल्ट आया था वो भी बहुत ज़्यादा लो आया। पंजाब का जो 2021 का रिज़ल्ट था वो बहुत ज़्यादा हाई था। ग्यारह सौ से ज़्यादा बच्चों के पूरे पूरे नंबर आए, ग्यारह सौ या इससे भी कहीं ज़्यादा बच्चों के पूरे पूरे नंबर आए, यानी ग्यारह सौ में से ग्यारह सौ नंबर, बारह सौ में बारह सौ नंबर आ गए, ठीक है। लेकिन फिर जो अगले साल रिज़ल्ट आया वो बहुत ज़्यादा बुरा था। तो इसीलिए शायद हो सकता है कि थोड़ा बहुत रिज़ल्ट एक्सपेक्टेशन के मुताबिक ना हो। थोड़ा बहुत से क्या मुराद है कि अगर आप सोच रहे हो एटी परसेंट तो हो सकता है कि सेवेंटी एट, सेवेंटी नाइन तक आ जाए। अच्छा, ग्रेड सिस्टम जो है ना वो इस साल नहीं लगेगा, अगले साल से लगेगा। जो ग्रेड सिस्टम मैंने शेयर किया था वो इस साल नहीं जो है अप्लाई होगा, वो अगले साल अप्लाई होगा। तो ग्रेड सिस्टम देखने के लिए बस meenglishcenter पे क्लिक कर देना, जो लोगो आ रहा है। तो सबसे पहली वीडियो ग्रेड सिस्टम की ही मैंने लगाई हुई है चैनल के टाइटल पर, मतलब जो चैनल का जो जहाँ पर सब्सक्राइबर विजिट करते हैं, जो होम पेज होता है चैनल का, उस पर लगाई हुई है, तो वहाँ आपको वो देख लेना ग्रेड सिस्टम इस बार क्या आ रहा है। बाकी ये है कि जैसे जैसे चीज़ें आती जाएंगी मैं इंशाल्लाह बताता जाऊँगा। और जब रिज़ल्ट आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पर ये आखिरी बात है कि जब रिज़ल्ट आ जाएगा ना तो फिर उसके ऊपर हम डिस्कशन भी करेंगे कि किन बच्चों ने स्कूटनी करानी है, किन बच्चों ने इम्प्रूवमेंट करना है, ठीक है, जैसा रिज़ल्ट आया उसके मुताबिक। और जो ग्रुप के बच्चे हैं उनके लिए मैं ख़ास जो है वो मालूमात प्रोवाइड करूँगा, ग्रुप पे भी और यहाँ भी। तो किन बच्चों ने स्कूटनी करानी है, किन बच्चों ने जो इम्प्रूवमेंट करनी है, किन बच्चों ने जो है वो सिर्फ टेंथ पे फोकस करना है, और किन बच्चों को कॉलेज में कहाँ एडमिशन मिलेगा और किन को कहाँ नहीं मिल पा रहा होगा, तो कैसे हासिल करना है और क्या सिस्टम है, तमाम चीज़ें इंशाल्लाह उस वीडियो में भी बता दूंगा। लाइव होगा पर वो लेक्चर, ठीक है, ग्रुप वालों के लिए भी रखूँगा और इंशाल्लाह बाकी जो यूट्यूब के सब्सक्राइबर्स हैं, जो यूट्यूब के स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए भी फ्री कर दूंगा, ताकि वो लोग भी इसमें जुड़ जाएं और अपनी जो सवालात हैं उनके जवाब ले लें, क्योंकि एक अच्छी राय जो है ना वो किसी को काफ़ी फ़ायदा पहुंचा सकती है। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बात समझ में आ गई होगी। बाकी इंशाल्लाह इसके बाद एक और वीडियो अपलोड करूँगा जिसमें गैस पेपर, मॉडल पेपर पे बात करूँगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़। अपनी कीमती दुआओं में ज़रूर याद रखिए।